साई राम बच्चों, आज हम अपनी पाठ्य पुस्तिका हिंदी व्याकरण से एक नया पाठ पढ़ेंगे। पाठ का नाम है आइए कहानी सुने। कहानी का नाम सुनते ही सभी के चेहरों पर मुस्कान आ गई। आ गई ना? तो बच्चों, आज मैं आपको बंदर और मगरमच्छ की एक बहुत ही रोचक कहानी सुनाऊँगी। कहानी को बहुत ध्यान से सुनिए। कहानी के अंत में कुछ प्रश्न भी दिए गए हैं जिनके उत्तर आपको देने होंगे। ठीक है? तो सब तैयार है ना कहानी सुनने के लिए? चलिए। एक नदी के किनारे जामुन का पेड़ था। उस पर खूब मीठे मीठे जामुन लगते थे। उस पेड़ पर एक बंदर रहता था। बंदर मीठे मीठे जामुन खाता और पेड़ पर उछल कूद करता। उस नदी में एक मगर भी रहता था। बंदर और मगर में गहरी मित्रता थी। जब मगर नदी किनारे आता तो बंदर मीठे जामुन तोड़ तोड़ कर मगर की तरफ़ फेंक देता। मीठे जामुन खाकर मगर बहुत खुश होता। क्या बताया गया आपको कि नदी के किनारे एक जामुन का पेड़ था। जामुन खाए हैं आप सभी ने? बहुत ही स्वादिष्ट होते हैं और स्वास्थ्यवर्धक भी होते हैं। उसी पेड़ पर एक बंदर भी रहता था। बंदर रोज मीठे मीठे जामुन खाता और उसी पेड़ पर उछलता कूदता खेलता। और वहीं जो नदी थी ना, उसमें एक मगर रहता था। मगर यानी मगरमच्छ। उन दोनों में यानी बंदर और मगर में बहुत अच्छी दोस्ती थी, गहरी दोस्ती, फास्ट फ्रेंड थे वो दोनों। जब कभी मगर नदी के किनारे आता तो बंदर क्या करता, पेड़ से मीठे मीठे जामुन तोड़कर मगर की तरफ़ फेंक देता और मगर बड़े प्रेम से वो जामुन खाता और जामुन खाकर बहुत खुश होता। जब आपको कोई आपकी मनपसंद अच्छी चीज़ खाने को मिलती है तो खुशी होती है ना, मज़े आते हैं ना, वैसे ही बन मगर भी बहुत खुश होता। एक दिन मगर ने खूब सारे मीठे जामुन खाए और थोड़े से घर जाकर अपनी पत्नी को भी दे दिए। मगर की पत्नी को जामुन बहुत अच्छे लगे। उसने सोचा कि जो बंदर रोज इतने मीठे जामुन खाता है तो उसका कलेजा कितना मीठा होगा। वह मगर से बोली, कल तुम बंदर को घर पर बुला लाओ, मैं उस बंदर का कलेजा खाना चाहती हूँ। मगर ने अपनी पत्नी को बहुत मना किया पर वह नहीं मानी। अगले दिन मगर ने बंदर से कहा, मित्र, मेरी पत्नी को जामुन बहुत पसंद आए, वह तुम्हें पकवान खिलाना चाहती है, उसने तुम्हें घर पर बुलाया है। बच्चों, यहाँ आपने एक नया शब्द सुना। कौन सा शब्द है वो? वो है कलेजा। कलेजा, इसे हम जिगर भी कहते हैं और इंग्लिश में इसको बोला जाता है लीवर। लीवर वर्ड तो सुना है ना आपने? हाँ, वही। तो क्या हुआ?
कि एक दिन मगर ने बहुत सारे मीठे जामुन खाए और बचे हुए वो अपनी पत्नी के लिए घर ले गया। जब मगर की पत्नी ने वो जामुन खाए तो उसे भी बहुत अच्छे लगे। तो वो सोचने लगी कि जो बंदर, भाई आज मैंने खाए तो मुझे इतने अच्छे लगे, अब जो बंदर रोज वो जामुन खाता है मीठे मीठे स्वादिष्ट, तो उसका कलेजा कितना मीठा होगा। वो मगर से कहने लगी कि तुम मंगल, मगर को ना, तुम बंदर को ना घर पर बुला लाओ, मुझे उसका कलेजा खाना है। मगर ने ये बात सुनी तो उसको अच्छा नहीं लगा। उसने अपनी पत्नी से बहुत मना किया, क्योंकि वो बंदर तो मगर का बहुत अच्छा दोस्त था और वो उसे रोज जामुन खाने को देता था। देता था ना, जब भी मगर नदी के किनारे आता तो बंदर उसे जामुन खाने को देता था। तो बेचारा बहुत उदास हुआ, उसने मना किया लेकिन पत्नी नहीं मानी। तो अगले दिन क्या किया, उसने बंदर से कहा कि मेरी पत्नी को ना वो जामुन बहुत अच्छे लगे, वो तुम्हें पकवान मतलब स्वादिष्ट भोजन खिलाना चाहती है, उसने तुम्हें घर पर बुलाया है, मेरे घर चलो। आगे बंदर पेड़ से नीचे उतरा और मगर की पीठ पर सवार हो गया। नदी के बीच में पहुंचकर मगर बोला, मित्र मैं तुम्हें धोखा नहीं दे सकता, मेरी पत्नी तुम्हारा कल, कलेजा खाना चाहती है। अब जब दावत की बात हुई, पकवान की बात हुई, तो बंदर ने क्या किया, तुरंत पेड़ से नीचे उतरा और मगर की पीठ पर बैठकर उसके घर जाने लगा। नदी के बीच में पहुंचा तो बेचारे मगर का मन नहीं माना, क्योंकि बंदर तो उसका मित्र था, उसकी जान खतरे में थी। तो वो बोला मगर कि अरे मित्र, मैं तुम्हें धोखा नहीं दे सकता, मेरी पत्नी ना तुम्हारा कलेजा खाना चाहती है, तुम्हारा लीवर खाना चाहती है। आगे मगर की बात सुनकर बंदर डर गया। उसने हिम्मत से काम लिया, फिर बोला, मित्र मुझे पहले क्यों नहीं बताया, मेरा कलेजा तो पेड़ पर ही रह गया, चलो वापस जाकर कलेजा ले आते हैं। मगर वापस चल दिया। नदी किनारे पहुंचकर बंदर तुरंत पेड़ पर चढ़ गया। फिर हंसकर बोला, मित्र तुम दुनिया के सबसे बड़े मूर्ख हो, भला कोई अपना कलेजा अलग निकाल कर रख सकता है। अभी क्या हुआ कि बीच में नदी में बंदर बेचारा मगर की बात सुनकर बुरी तरह डर गया कि अब तो जान खतरे में है, क्या करें। लेकिन उसने हिम्मत से काम लिया, सूझबूझ से काम लिया और क्या किया, उसने बंदर से कहा, अरे मगर से कहा कि अरे तुमने पहले क्यों नहीं बताया, मेरा कलेजा तो पेड़ पर ही रह गया, चलो चलकर हम कलेजा ले आते हैं, चलो वापस चलें। और मगर उसकी बातों में आ गया और वापस चल दिया। नदी के किनारे पहुंचकर बंदर ने क्या किया, वो झट से पेड़ पर चढ़ गया और हंसकर बोला कि मित्र मगर से कह रहा है बंदर कि मित्र तुम ना दुनिया के सबसे बड़े मूर्ख हो, यानी एकदम बुद्धू हो। तुम्हें ये नहीं पता कि कोई भी अपना कलेजा ऐसे निकाल कर नहीं रख सकता, क्योंकि वो हमारे शरीर का एक अंग होता है, लीवर है ना, आंतरिक अंग होता है, इंटरनल बॉडी ऑर्गन होता है। तो क्या कोई उसे निकाल कर बाहर रख सकता है? यानी मगर को कुछ भी नहीं पता था और बंदर ने उसे बड़ी ही आसानी से मूर्ख बना लिया और अपनी जान बचा ली। तो इस कहानी को सुनकर क्या सीखा आपने कि हमें हमेशा कभी अगर दिक्कत आए, परेशानी आए जीवन में, तो हिम्मत से काम लेना चाहिए, सूझबूझ से काम लेना चाहिए। देखिए बंदर ने भी हिम्मत से काम लिया, जल्दी से उसने अपना दिमाग दौड़ाया, क्या करना चाहिए, इस परिस्थिति से कैसे बाहर आना चाहिए। उसे तुरंत एक उपाय सूझा और उसने अपनी जान बचा ली। अच्छी लगी कहानी? चलिए अब कुछ प्रश्न हैं, उनके उत्तर भी झट से दे दीजिए। सोचिए और बताइए। मौखिक का प्रश्न, नदी के किनारे कौन सा पेड़ था? बताइए कौन सा पेड़ था? जामुन का। वेरी गुड। ख, बंदर का मित्र कौन था? कौन था बंदर का मित्र? मगर। यहाँ आप मगर भी लिख सकते हैं, मगरमच्छ भी लिख सकते हैं, दोनों ही सही है। ग, मगर जामुन किसके लिए ले गया? किसके लिए ले गया था? अपनी पत्नी के लिए। घ, मगर ने बंदर का कलेजा लाने के लिए क्यों मना कर दिया? क्योंकि वह मगर का मित्र था। मित्र थे ना बंदर और मगर दोनों, इसलिए। न, मगर की बात सुनकर बंदर ने क्या किया? बोलिए, बंदर ने हिम्मत से काम लिया। समझ में आए? तो देखिए आपको क्या करना है, यहाँ नीचे तो जगह नहीं दी है, तो आप यहाँ साइड में सभी प्रश्नों के उत्तर लिख सकते हैं, ठीक है। और अगर नीचे यहाँ जगह है तो आप यहाँ लिख लीजिए। तो जल्दी से लिखना शुरू कीजिए। ये देखिए मैंने सभी के उत्तर यहाँ लिखे हुए हैं, आप कॉपी कर लीजिए। अगर आपने खुद से लिखे हैं तो बहुत अच्छी बात है, और नहीं लिख पाए हैं तो आप यहाँ से देख कर लिख लीजिए। चलिए जल्दी कीजिए, लिख रहे हैं ना? वेरी गुड। और हैंडराइटिंग पर खास ध्यान देना है, अच्छा अच्छा लिखना है और जल्दी जल्दी भी लिखना है।
बच्चों, कहानी कैसी लगी? अच्छी लगी? तो कहानी पढ़कर आपने अच्छी बात भी सीखी है ना? हर कहानी हमें कुछ ना कुछ सिखाती है। तो आप इस कहानी को फिर से एक बार पढ़िए ताकि आपकी रीडिंग स्किल्स भी अच्छी हो सकें। ठीक है? हाँ तो मैं आपको अगले पीरियड में कुछ नया पढ़ाऊँगी। ठीक है?